सबसे important part लोगों में हैं वो है symbols का दूसरा important part है क्या feel डालना चाहते हूं आप लोगों में और तीसरा important part है उनका astrological connections यह तीन केटेगरी हैं, means मैं बोल रहा हूँ, फर्स्ट केटेगरी इस सिम्बल्स, सेकंड केटेगरी इस फील आफ लोगो, थर्ड इस अस्ट्रोलॉजी, अस्ट्रोलॉजी मीन्स, अब कुछ होती है, कि बहुत सारे शेरोल्डर्स होते हैं, उसमें आपको इस स्पेसिफिक तो चल नहीं सकते हैं, एक इंडस्ट्रियल प्लैनेट होता है, दूसरा होता है प्लैनेट, होरोस्कोप प्लैनेट, जो इंडस्ट्रिय डिर्वन प्लैनेट हुआ, क्लियर, आप अगर किसी लोगों को ध्यान से देखते हो, तो हर एक लोगों में कुछ हिडन सिंबल्स होते हैं, क्लियर, जो कि कुछ सिंबल्स तो बहुत हमारे चलते हैं, जैसे स्वास्तिक का निशान, यह कुछ सिंबल्स ऐसे हैं, जो बहुत कॉमन है, एक स्माइल, जब भी कोई एड देखते हो आप, तो आखरी में कैसे दिखाते हैं, ऐसे, तो वो आपको अच्छा लगता है, हिट करता है, तो वो लोगों में भी है, लोगों में भी स्माइल पोर्शन बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है, क्लियर, एक और सिंबल हुआ, अक्सर आपने देखा होगा, लोगों के बीच में एक हेड बना होता है, मीन्स, एक लोगो है, उसके बीच में एक डॉट लगा हुए, देट डॉट, वो जो डॉट है, वो कोई ऐसी डॉट नहीं है, वो हेड है, अक्चुली, और जो उसके बीच में दिखरी चीज है, उसको अगर आप ध्यान से पीछे होके देखोगे, तो आपको दिखेगा कि वो एक आदमी खड़ा हुए, तो फेस दिखाते हैं, मतलब आइडेंटिटी दिखाते हैं, यह छोटे-छोटे hidden symbols हैं, ठीक है, कुछ व्यक्ति, infinity, अंकार, इनके symbols को भी use करते हैं, ठीक है, कुछ भी form में, किसी भी form में, infinity का भी बड़ा उसमें relevance होता है, तो आपको यह symbols देखने हैं, डालने हैं, एक logo में, cater करने के लिए, ताकि वो logo अपील करें, दूसरा part होता है, उस logo का feel, अगर आपने ध्यान से note किया हो, जितना भी courier से related business है, वो business, उस business में दिखाते हैं, आगे, अगर आप ध्यान से देखो, इस logo की feel होती है, आगे लेके जा रहा है, वो बिचे से कोई चीज आगे लेके जा रहा है, ठीक है, अगर आप कोई food industry की देखो, food industry में mainly smile, या face, बहुत जादा दिखेगा आपको, smile और face क्यों दिखाते हैं इसमें, और ऐसा मूँ खुला हुआ दिखेगा, ऐसे आप, क्यों, जैसे cafe coffee day, उसमें बना हुआ है ऐसे निशान, उसमें दिखाते हैं कि वो मूँ खुला हुआ है, ठीक है, वो feel क्या दे रहा है, खाने की, ठीक है, ऐसी motor industry में अगर आप लोगों दिखान से देखो, सारे motor industries के, मतलब जो car makers हैं, उनके लोगों उबरे हुए होते हैं, थोड़े उबरे हुए होते हैं, वो road दिखा रहे हैं, ground से उपर road दिखा रहे हैं, जैसे अगर आप उसकी बात करो, Hyundai की या, Honda की या कुछ भी, तो वो logo ऐसे 3D दिखता है, वो road दिखाते हैं, वो connectivity दिखाते हैं, क्या feel दे रहे हैं वो, वो feel क्या दे रहे हैं, connectivity की, वो Hyundai में जैसे हाथ जोड़ा हुआ दिखेगा, अगर आप तोड़ा दिखो, अगर जो है, उसमें देखोगे, वो आप connectivity देखोगे, दो चीजों को connect कर रहे हैं, तो जो ट्रांसपोर्ट से related चीजे होंगी, वो connectivity दिखाएंगी, ऐसे जो consultancy से related industry होगे, उसमें क्या feel होनी चाहिए, लोग blissful feel कर रहे हैं, ऐसी feel होनी चाहिए, लोग blissful feel कर रहे हैं, ऐसी feel होनी चाहिए, या blissfulness की feel होनी चाहिए, consultation में, smile की feel होनी चाहिए, हस्ता हुआ होना चाहिए आदमी, यह feel आपको हर industry में देखनी पड़ेगी, कि industry to industry कैसे वो feel लोगों में डाली जा सकती है, एक symbol और है, वो है त्रिशूल का, वो है त्रिशूल का, त्रिशूल मीन्स जो तीन हिस्सों में हूँ, जिसके त्री, मतलब तीन पॉइंट दिख रहे हूँ, जैसे रोल्स रोइस का लोगो, वो त्रिशूल जैसा दिखता है, यह symbols और feel को जब आप club करते हो, तो लोगो बनता है, यह logo कोई ऐसी चीज नहीं है जी, कि ऐसी बना के चेक कर ले दें, बहुत सारी और चीज़ें हैं, जो logo designer होता है, वो aesthetics भी उसके सही करता है, इसी feel में आती है golden ratio, सारे logo golden ratio में नहीं है, लेकिन बहुत logo golden ratio में है, ठीक है, तो golden ratio भी feel एक feel cater करती है, infinity की feel, completion की feel, वो golden ratio depict करता है, इसे divine ratio बुला गया है,